हेलो फ्रेंड्स, I hope कि आप सब अच्छे होंगे और अच्छे प्रॉफिट आप अर्न कर रहे होंगे। और दोस्तों देखिए, आज की ये वीडियो जो होने वाली है इसमें दो शेयर हम बताएंगे। और देखिए दोनों ही शेयर ऐसे हैं कि सिचुएशन के हिसाब से अब की ये शेयर हैं। देखिए अभी क्या है कि आपने अगर मार्केट से पैसा कमाना है तो आपको सिचुएशन के हिसाब से भी कुछ चलना होता है और सिचुएशन के हिसाब से ही आपने अच्छी कंपनियां चूज़ करनी होती हैं। तो देखिए अभी की जो सिचुएशन है कोविड वाली है, तो इसमें ऐसे समय में मतलब दो ही सेक्टर ज़्यादातर चलते हैं, ज़्यादातर क्या हमेशा दो ही चलते हैं बस, इससे ज़्यादा और कोई सेक्टर चलता नहीं है। तो जो दोनों सेक्टर हैं हमारे वो हैं एक IT sector और दूसरा हमारा फार्मा सेक्टर का है। तो दोनों ही सेक्टर से हम एक एक शेयर देखने वाले हैं और दोनों ही जो शेयर हम देखेंगे बहुत शानदार होने वाले हैं, बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हैं। लेकिन पहले ही कहना चाहूँगा कि कोई बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अगर बाय या सेल करना चाहते हैं तो अपनी एनालिसिस ज़रूर करें या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए हमारी जो पहली कंपनी है ये हमें कामकाज करते हुए दिखाई देती है फार्मास्यूटिकल्स में, और ये जो है एक पार्ट है एक हज़ार मिलियन डॉलर का जो आरती ग्रुप है उसका, और इसका नाम है Aarti drugs लिमिटेड। जो ये शेयर है हमारा Aarti drugs लिमिटेड है और आप देखेंगे फार्मास्यूटिकल में काम करती है, फार्मा इंग्रेडिएंट्स में काम करती है, स्पेशलिटी केमिकल्स में ये काम हमें करते हुए दिखाई देती है। और सौ कंट्रियों में देखिए, सौ से ज़्यादा कंट्रियों में हमें ये कंपनी कामकाज करते हुए दिखती है ग्लोबली। कंपनी का अगर हम मार्केट कैप देखें तो चार हज़ार दो सौ चौदह करोड़ का है, चार सौ पचपन का करंट प्राइस है और एक सौ बारह बुक वैल्यू। पी सस्ता है अभी चौबीस रुपये, सॉरी चौबीस पॉइंट पाँच का। और आर ओ सी और आर ओ ई देखें तो बीस परसेंट से हमेशा ऊपर बने हुए हैं दोनों ही। छोटा सा कंपनी डिविडेंड भी देती है, दस की फेस वैल्यू है, तो आपको इसमें स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। और देखिए जहां कल मार्केट में हर जगह रेड ही रेड दिख रहा था, वहां इसमें जो है आपको लगभग पौने दो परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली है। बात करें कंपनी के कॉन्ज और प्रोज की, तो कॉन्ज देखेंगे तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, और प्रोज में तो देखिए पिछले पाँच सालों का सी ए जी आर देखें तो इक्कीस पॉइंट चार से बढ़ा है, और आर ओ ई देखें तो छब्बीस पॉइंट एक का आर ओ ई रहा है पिछले तीन सालों में। कंपनी की अगर हम सेल्स देखें तो देखिए जहां कभी आठ सौ करोड़ की छह सौ करोड़ की सेल हुआ करती थी, वहां चौबीस सौ करोड़ से ऊपर की सेल अब होने वाली है। और अगर हम प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट भी जहां हमें बाईस करोड़ के दिखते थे।
देखिए 22 करोड़ के कहीं प्रॉफिट हुआ करते थे, वहाँ हो गए हैं अब एक सौ बहत्तर करोड़ के प्रॉफिट। तो बहुत शानदार एक ग्रोथ हमें प्रॉफिट और सेल्स में देखने को मिली है। और अगर देखिए कंपाउंडिंग सेल्स की बात करें तो पिछले पाँच सालों से सोलह परसेंट से बढ़ी है। बात करें अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ की तो पाँच सालों में इक्कीस परसेंट से और तीन सालों में बत्तीस परसेंट से बढ़ी है। सी ए जी आर की बात करें तो पाँच सालों में पच्चीस परसेंट से और तीन सालों से बावन परसेंट से। इस साल थोड़े नेगेटिव में रिटर्न है, बावन तेरह परसेंट के, सॉरी, तो तेरह परसेंट इस समय गिरा हुआ है शेयर। लेकिन अब फिर से जैसे ही कोविड की स्थिति हमें गंभीर होते हुए दिखाई देगी तो ये शेयर हमें भागते हुए दिखाई देगा। और देखिए आर ओ ई देखें तो छब्बीस परसेंट का बना हुआ है। कंपनी के पास रिजर्व भी हैं नौ सौ बयालीस करोड़ के, लेकिन कर्जा भी है एक पाँच सौ उनतीस करोड़ का, और ये कर्जा बढ़ ही रहा है अभी, तो थोड़ा सा चिंता का विषय है, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ा कर्जा नहीं है तो ठीक ठाक है, मैनेज किया जा सकता है इसको। प्रमोटर्स होल्डिंग देखें तो देखेंगे हम कि प्रमोटर्स के पास लगभग सिक्सटी परसेंट है और लगभग दो परसेंट के आसपास एफ I I के पास है और सवा तीन परसेंट डी I I के पास और पैंतीस परसेंट है पब्लिक के पास। तो अब देख लेते हैं हम अपना दूसरा स्टॉक, और स्टॉक का नाम है Lti mindtree limited. IT sector से जुड़ी हुई कंपनी है। करंट प्राइस है इसका चार हज़ार दो सौ सड़सठ रुपये का। कल एक हल्की सी गिरावट ढाई परसेंट की हमें देखने को मिली है कंपनी में। कंपनी हमें IT में कामकाज करते हुए दिखती है और इसका जो बिजनेस है टोटली डिजिटल है। डिजिटल सोल्यूशन ये प्रोवाइड कराती है, प्लेटफॉर्म बेस्ड सोल्यूशन ये देती है अपने क्लाइंट को। तो बहुत ही शानदार इसका बिजनेस मॉडल हमें देखने को मिलता है। और देखिए ये कंपनी जो है पहले एलटीआई अलग थी और माइंडट्री अलग थी। ये हमारा मई 2022 से अभी मर्जर हो गई थी और इसका नाम बदलकर अभी दिसंबर में ही Lti mindtree हो गया है। और अब जो है ये अपने सेक्टर में पाँचवें नंबर की बड़ी कंपनी हो गई है। एक लाख छब्बीस हज़ार दो सौ चार करोड़ का मार्केट कैप है। चार हज़ार दो सौ सड़सठ का इसका करंट प्राइस, पाँच सौ चौबीस की बुक वैल्यू है। पी हल्का सा महंगा है, उनचास का है। और आर ओ ई और आर ओ सी देखें तो तीस परसेंट के आसपास हमेशा बना हुआ है। डिविडेंड भी कंपनी देती है। देखिए IT company जितनी भी हैं डिविडेंड तो बहुत अच्छा ही देती हैं।
प्रोज और कॉन्ज देखें तो देखिए कॉन्ज में स्टॉक आठ गुना पर ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से और पाँच परसेंट प्रमोटर होल्डिंग इसमें डिक्रीज हुई है। और इसका अगर हम प्रोज देखें तो ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है। एक गुड क्वार्टर इसका एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं। तीन साल का आर देखें तो उनतीस परसेंट का है और एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट छत्तीस परसेंट का इसने बनाया हुआ है। और देखिए कुछ पेयर कंपैरिजन अगर देखें तो टी सी एस, इन्फोसिस और एच सी एल टेक्नोलॉजी और विप्रो, तो ये चार बड़ी कंपनियां हैं जो इससे ऊपर हैं। और फिर ये पाँचवें नंबर पर आती है अपने सेक्टर में Lti mindtree. सेल्स हमें हमेशा बढ़ते हुए दिखाई देंगी। जो कभी 4,920 करोड़ की हुआ करती थी वो हो गई हैं अब 17,799 करोड़ की। साथ ही साथ अगर प्रॉफिट देखें तो नौ सौ छियानवे करोड़ के जो हुआ करते थे वो पहुंच गए हैं अब पच्चीस सौ चौंसठ करोड़ के। तो हर जगह हमें कंपनी में ग्रोथ ही देखने को मिली है। बात करें अगर रिजर्व की तो 9,175 करोड़ के रिजर्व हैं और इसके सामने सिर्फ 824 करोड़ के कर्जा है कंपनी के ऊपर। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा दिखाई देता है। लगभग उनहत्तर परसेंट के आसपास प्रमोटर्स के पास है, एफ आई आई के पास नौ परसेंट का और डी I I के पास दस परसेंट से ऊपर स्टेक है। भारत सरकार के पास भी इसका zero point zero four percent है। और अगर सिर्फ पब्लिक के पास देखें तो बचता है सिर्फ और सिर्फ साढ़े ग्यारह परसेंट। तो दोस्तों ये दो कंपनियां थीं, एक आईटी सेक्टर और एक फार्मा की। इन्वेस्ट करना ना करना देखिए आपके ऊपर है, आप अपनी रिसर्च ज़रूर कर लें तभी इन्वेस्ट करें। कोई इसमें सलाह है नहीं मेरी साइड से। आप करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।